बंदर और टोपी बेचने वाला जब टोपी विक्रेता था तो वह अपनी टोपी बेचने के लिए बाजार जा रहा था। वह अपने सिर पर टोपी की टोकरी लिए हुए था। तेज धूप और लंबी सैर के बाद टोपी विक्रेता थक गया और उसने झपकी लेने का निर्णय लिया। वह एक बड़े पेड़ की छाया के नीचे लेट गया और टोपी से भरी अपनी टोकरी उसके बगल में रख दी। थोड़ी ही देर में वह सो गया। टोपी विक्रेता चले गए। टोपियों की अब आपत्ति हुई। पेड़ की ओर देखा, कई बंदर उसकी टोपी पहन रहे थे।
टोपी विक्रेता परेशान था। उसने जल्दी में एक योजना बनाई। वह अपनी टोपी जमीन पर फेंक दी।
सभी बंदरों ने टोपियां जमीन पर फेंक दी। विक्रेता ने टोपियां एकत्र की।